ए हाय, क्या है? वो चाय है।
तुम्हें पता है दादा, मेरे पास एक बहुत बढ़िया समाचार है।
क्या समाचार है?
हमारी पाठशाला में अगले महीने एक भाषण प्रतियोगिता होने वाली है। इनमें जो पहले तीन क्रमांक होंगे ना, उन्हें हमारी पाठशाला राज्य स्तरीय अंतरशालेय वाद विवाद प्रतियोगिता में भेजने वाली है। मुझे भी इस भाषण प्रतियोगिता में भाग लेना है।
वाह, ये तो बढ़िया समाचार है। तो तुम्हें क्या रोक रहा है?
मैं थोड़ी दुविधा में हूँ, कौन सा विषय चुनूं?
क्या विषय है?
21वीं शताब्दी में परिसंस्था और पर्यावरण में बदलाव।
ओह, ये तो बहुत ही दिलचस्प है और आज के ज़माने में युवा पीढ़ी के लिए ज्वलंत विषय भी। तुम इस प्रतियोगिता में अवश्य सहभाग लो।
क्या तुम मेरी मदद करोगे?
हाँ हाँ, क्यों नहीं? मुझे बताओ, मैं कैसे तुम्हारी सहायता कर सकता हूँ?
मैंने वातावरण बदलाव के बारे में टीवी और इंटरनेट पे थोड़ा बहुत पढ़ा है और सुना है। परिसंस्था क्या है?
ये देखो, सजीव, उनका पर्यावरण और उनके बीच के संबंध के अध्ययन को परिसंस्थान कहते हैं।
ये वाक्य याद करने के लिए अच्छा है, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया।
ठीक है, मैं इसे आसान बनाने की कोशिश करता हूँ। अपने जीवन काल में प्रत्येक जीव अपनी आवश्यकताओं के लिए, जैसे कि रोटी, कपड़ा और मकान के लिए पर्यावरण अथवा आसपास के जीवों पर निर्भर रहता है और इसे करते समय वो आसपास से जो कुछ भी चाहिए उसे लेता है और जो चीजें नहीं चाहिए उसे फेंक देता है। ऐसे बहुत से सजीवों के बीच आसपास के परिसर में आदान प्रदान चलता है। अध्ययन के क्षेत्र में इसे पद्धतिपूर्ण मार्ग से पढ़ा जाता है, उसे परिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं, परिसंस्थान कहते हैं।
हाँ, अब मुझे कुछ कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन इसका नियोजित अध्ययन कैसे हो सकता है? क्योंकि विश्व में अनगिनत प्रकार के जीव मौजूद हैं, शायद करोड़ों होंगे। इस ग्रह पर वे कई जगहों पर रहते होंगे। उनमें और आपस के परिसर में होने वाले आदान प्रदान का अध्ययन तो इससे अधिक जटिल बन गया होगा।
<laughs> हाँ, बिल्कुल होगा। सच कहा जाए तो पर्यावरण विज्ञान शास्त्रीगण एक ही समय में सारी जगहों पर सजीवों का अध्ययन करते हुए इन विषयों को जटिल नहीं बनाते हैं, बल्कि क्रमानुकूल सुलभ मार्ग से और एक परिस्थितिक इकाई अर्थात परिसंस्थान के माध्यम से ये कार्य किया जाता है।
आ, हाँ, अब मैं थोड़ा थोड़ा समझ पा रही हूँ। क्या आप मुझे परिसंस्था के बारे में थोड़ा और खुलकर बता सकते हैं?
ठीक है, अब ध्यान से सुनो। सजीव और उनके अधिवास से जो ढांचा बनता है उसे परिसंस्थान कहते हैं। इससे जीव मंडल की मौलिक इकाई तैयार होती है। परिसंस्थान के सजीवों को जैविक घटक कहते हैं, जबकि पर्यावरण में जो निर्जीव घटक होते हैं उन्हें परिसंस्थान के अजैविक घटक कहते हैं। इन सजीवों में निरंतर आंतरक्रिया चलती रहती है। जैविक घटक एक क्षेत्र में जीवन व्यतीत करते हैं, फलते फूलते हैं और बढ़ते भी हैं।
एक दूसरे के साथ वे अजैविक घटकों के साथ भी अंतरक्रिया करते हैं। उनके जीवन काल में वो कई अजैविक घटकों का उपयोग करते हैं। इन जीवों की मृत्यु के बाद उनका मृत शरीर अपघटित होता है और अजैविक घटकों के रूप में पर्यावरण में आता है। इसलिए परिसंस्थान एक संतुलित, स्वयंपूर्ण और स्वयं नियमित संस्था है। तो क्या तुम हमारे घर परिसंस्थान के जैविक घटक बता सकती हो?
आसान है। मैं, आप, मम्मी और पापा।
क्या मात्र इतना ही है?
और और निर्मला आंटी जो रोज़ माँ को घर के कामों में मदद करने के लिए आती हैं। और मेरे दोस्त जो मेरे साथ वीडियो गेम्स खेलने के लिए आते हैं और आपके मित्र जो एक साथ पढ़ाई करने के लिए आते हैं और राज आंटी और मीना अंकल जो कभी कभी हमारे घर पे खाने के लिए आते हैं।
परंतु क्या तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा है कि घर परिसंस्थान के कुछ जैविक घटक तुम भूल रही हो?
हम्म, मुझे नहीं लगता कि मैं किसी को भूल रही हूँ।
हमारे बालकनी के पौधों के बारे में सोचा? और जब माँ हर सुबह दाने डालती है तब बालकनी में चिड़िया और कबूतर आते हैं।
अगर सोचा जाए तो फिर हमारे घर में वो कॉकरोच और छिपकली आते हैं तो क्या वे भी परिसंस्था के घटक हैं?
बिल्कुल हैं। और दीवार, ज़मीन और हवा में अगणित सूक्ष्म जीव होते हैं जिन्हें हम देख भी नहीं सकते हैं।
मैंने तो कभी ऐसे सोचा ही नहीं था।
तो अब तुम्हें घर परिसंस्थान के जैविक घटक तो समझ में आ गए हैं। अब क्या तुम इसी के अजैविक घटकों के उदाहरण दे सकती हो?
हमारे घर की सभी निर्जीव वस्तुएँ जैसे फर्नीचर, फर्श, दीवारें, साधन और उपकरण, ये सारी चीज़ें।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। किंतु फिर भी तुम महत्वपूर्ण घटक भूल गई, जैसे कि प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन से भरी हवा, पानी, पानी की भाप, हमारे घर की हवा का तापमान, घर के उपकरणों के लिए आवश्यक बिजली, अन्न बनाने के लिए लगने वाला एलपीजी गैस, घर के निर्जीव घटक क्या हमारी दुनिया नहीं बनाते हैं? इन सब घटकों के बिना हम जीवन की कल्पना कर सकते हैं?
नहीं दादा, हमारे घर में मौजूद ये सारे अजैविक घटक बहुत महत्वपूर्ण हैं क्योंकि हमारा रोज़मर्रा का जीवन इन पर निर्भर होता है।
अब तुम सही हो। तो मुझे लगता है कि तुम्हें परिसंस्थान के जैविक और अजैविक घटकों की संज्ञा समझ में आ गई है।
हाँ, परिसंस्थान के सारे सजीव जैसे प्राणी, वनस्पति और सूक्ष्म जीव या फिर जैव वैज्ञानिक घटकों को जैविक घटक कहते हैं। ये सारे निर्जीव घटक जैसे कि परिसंस्थान के भौतिक और रासायनिक पहलू हैं, उन्हें अजैविक घटक कहते हैं। रासायनिक और जैविक घटकों में तत्व, उनमें मौजूद सेंद्रिय और असेंद्रिय पदार्थ जो पानी के खनिज और गैसेस, हवा, मृदा आदि रूप में मौजूद होते हैं। जैविक घटकों में मौसमी घटक जैसे कि प्रकाश, आर्द्रता, तापमान, वर्षा, पवन और बाकी अन्य भौगोलिक घटक जैसे मृदा के प्रकार, रचना, पाषाण, फर्श, ऊंचाई आदि आते हैं।
लेकिन दादा, क्या समस्त परिसंस्थान हमारे घर इतने बड़े होते हैं या उससे भी बड़े?
परिसंस्थान का आकार परिस्थिति विज्ञान शास्त्रियों के द्वारा उनके अध्ययन के उद्देश्यों और लक्ष्यों पर आधारित तय किए जाते हैं। परिसंस्थाएँ हमारे घर से बहुत छोटे या कई गुना बड़े भी हो सकते हैं। उदाहरण के लिए, हमारे परिवार का परिसंस्थान बड़ा होगा जब हम केवल हमारा घर ही नहीं, बल्कि इस इमारत का भी विचार करेंगे। जब हम तुम्हारी पाठशाला, तुम तुम्हारे कोच के साथ जहाँ प्रैक्टिस करती हो, वो बैडमिंटन कोर्ट, मेरा कॉलेज, इन्हें भी शामिल करेंगे तो वो और बड़ी हो जाएगी। और यदि हम हमारे पापा जहाँ काम करते हैं, उस बैंक का मुख्य कार्यालय शामिल करेंगे, वो संस्थान एक शहर जितना बड़ा होगा। हमारे पड़ोसी शर्मा जी के घर जो मछली घर है।
क्या सच में दादा, मछली घर भी परिसंस्थान का उदाहरण है? तो फिर हमारे शहर में जो केंद्रीय सरोवर है उसके बारे में क्या?
हाँ रीटा, शर्मा जी का मछली घर एक छोटी जलीय परिसंस्थान है, जबकि शहर का सरोवर एक बड़ी जलीय परिसंस्थान है। वैसे ही यहाँ एक नोन करने योग्य अंतर है, जबकि फ़िश टैंक या मछली घर या शहर का सरोवर ये मानव निर्मित जलीय परिसंस्थान है तो समुद्र, महासागर, तट, प्रवाल शैलमाला, नदियाँ और कई सरोवर प्राकृतिक जलीय परिसंस्थान हैं।
अगर ऐसा है तो क्या ये मैं कह सकती हूँ कि हमारी इमारत भी मानव निर्मित परिसंस्थान है? क्या ये सही होगा?
हाँ, और इसी के साथ केंद्रीय सरोवर के पास के बाग, बाग की बगीचे, चावल के खेत, आमराई और अन्य खेत, ये सब मानव निर्मित स्थलीय परिसंस्थानें हैं। प्राकृतिक स्थलीय परिसंस्थानों में पहाड़ियाँ, पर्वत, वन, मरुस्थल, घास घास स्थल आदि आते हैं। पृथ्वी पर विशिष्ट स्वरूप की परिसंस्थान एक बड़े क्षेत्र में तैयार होती है, जिसे बायोम कहते हैं। ध्रुवों पर टुंड्रा प्रदेश, अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय वर्षावन, दक्षिण अमेरिका, नैऋत्य भारत और नीलगिरी, शंकुधर और हिमालय के शीतोष्ण वन, सावाना के घास स्थल, थर के उष्ण रेगिस्तान, साइबेरिया के ठंडे रेगिस्तान आदि और बहुत से जाने माने जलीय परिसंस्थान जैसे कि सुंदरबन की झीलें, गंगा, नर्मदा, कावेरी जैसी नदियों के मीठे पानी के जलीय परिसंस्थान, अरबी समुद्र, आभ्यंतरिक समुद्र, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर आदि।
शुक्रिया दादा, मुझे परिसंस्थान की मूलगामी संज्ञा, उसकी रचना, व्यवस्था और उसके आकार अब समझ में आ गए हैं। पर क्या आप मुझे परिसंस्थान किस प्रकार कार्य करते हैं ये बता सकते हैं?
हाँ हाँ मैं बताऊँगा, पर तुम अभी पाठशाला से आई हो। जाओ हाथ मुँह धो लो और कुछ खाओ। जैसे कि तुम फ्रेश होकर आओगी हम शुरू करेंगे, ठीक है? ओके, ये लेके जाओ, हम जारी रखेंगे, ओके?